हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND। समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, झारखंड की खबरों से अपडेट होने का। तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को।
पीएम मोदी ने आदिवासियों व मजदूरों का किया अपमान, संविधान बदलना चाहती है बीजेपी। जमशेदपुर में बोले सीएम चंपई सोरेन। झारखंड के सीएम चंपई सोरेन ने बिष्टुपुर गोपाल मैदान में चुनावी सभा को संबोधित किया। उन्होंने भाजपा और पीएम नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने झारखंड के विकास के लिए कोई काम नहीं किया। पीएम नरेंद्र मोदी ने झारखंड के आदिवासियों और मजदूरों का अपमान किया है। उन्होंने कहा कि बीजेपी संविधान बदलना चाहती है। वे मंगलवार को इंडी गठबंधन के झामुमो प्रत्याशी समीर मोहंती के पक्ष में चुनावी सभा कर रहे थे। झारखंड के सीएम चंपई सोरेन ने कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी ने जो भी वादे किए थे सब जुमला निकले। हेमंत सोरेन के जेल जाने के बाद भाजपा निजीकरण, ठेकेदारी प्रथा और आउटसोर्सिंग को बढ़ावा दे रही है। यदि भाजपा की जीत हुई तो किसी को अस्थायी नौकरी नहीं मिलेगी। मल्लिकार्जुन खड़गे व तेजस्वी यादव के झारखंड दौरे को लेकर तैयारी तेज। देवघर में सीएम चंपई सोरेन भी भरेंगे हुंकार। Loksabha chunav 2024 को लेकर सियासी दलों द्वारा ताबड़तोड़ रैलियां की जा रही है। चुनावी सभा के जरिए नेता जोर आजमाइश कर रहे हैं। झारखंड के देवघर जिले के मोहनपुर में इंडी गठबंधन के प्रत्याशी के पक्ष में 24 मई को चुनावी सभा आयोजित की जा रही है। इसमें कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, तेजस्वी यादव, झारखंड के सीएम चंपई सोरेन व कल्पना सोरेन सभा को संबोधित करेंगे। मंगलवार को झारखंड कांग्रेस प्रभारी समेत अन्य ने कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण किया। Loksabha chunav 2024 को लेकर Mohanpur plus two high school के मैदान में 24 मई को इंडी गठबंधन की चुनावी जनसभा का आयोजन किया गया है। इस जनसभा में कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन, झामुमो नेत्री कल्पना सोरेन, बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव हुंकार भरेंगे। मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट, दो दिनों तक चलेगी आंधी, वज्रपात भी, येलो अलर्ट जारी, लोगों को सावधान और सतर्क रहने की सलाह। झारखंड में मौसम का मिजाज हर दिन करवट ले रहा है। मौसम केंद्र के अनुसार आज 22 और कल 23 मई को कई क्षेत्रों में कहीं-कहीं गर्जन और तेज हवा चलेगी। हवा की गति 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा रहने की आशंका जताई गई है। वहीं 24 और 25 मई को राज्य के दक्षिणी भागों में कहीं-कहीं गर्जन और वज्रपात होने की आशंका है। इस दौरान तेज हवा भी चलेगी। इसकी गति 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। इसका प्रभाव पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, सिमडेगा, गुमला, खूंटी जिले में देखने को मिलेगा। मौसम केंद्र के अनुसार राज्य में अगले पाँच दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। केंद्र के अनुसार 24 और 25 मई को राज्य के दक्षिणी भाग में कहीं-कहीं हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। इसका असर पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, सिमडेगा, गुमला, खूंटी जिले में देखने को मिलेगा। मौसम केंद्र के अनुसार राज्य में कुछ स्थानों पर 26 और 27 मई को हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है।
राम मंदिर का उद्घाटन राष्ट्रपति से क्यों नहीं करवाया? केजरीवाल बोले, क्योंकि वे आदिवासी हैं। झारखंड से बीजेपी को एक सीट भी मिली तो दमन और बढ़ेगा। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल मंगलवार को जमशेदपुर पहुंचे। यहां जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि राम मंदिर का उद्घाटन हुआ तो पूरे देश ने जश्न मनाया। मंदिर का उद्घाटन राष्ट्रपति को करना चाहिए था, प्रधानमंत्री को भी होना चाहिए था, लेकिन राष्ट्रपति को क्यों नहीं बुलाया? क्योंकि वे आदिवासी हैं। केजरीवाल ने कहा कि अगर भाजपा को एक भी सीट झारखंड से मिली तो यह दमन और बढ़ेगा। अगर आपने कमल का बटन दबाया तो हेमंत सोरेन को जेल में रहना पड़ेगा, लेकिन अगर आपने इंडिया गठबंधन का बटन दबाया तो 4 जून को नतीजे आएंगे और 5 जून को हेमंत सोरेन जेल से बाहर आएंगे। रैली में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल अपनी पत्नी सुनीता के साथ शामिल हुए। सरायकेला में कल्पना सोरेन ने दिखाया दम, बीजेपी से पूछे तीखे सवाल। सरायकेला खरसावां जिले के चांडिल प्रखंड अंतर्गत गांगुडी फुटबॉल मैदान में मंगलवार को इंडिया गठबंधन की कांग्रेस पार्टी प्रत्याशी यशस्विनी सहाय के सभा का आयोजन किया गया। सभा में मुख्य अतिथि के रूप में राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन उपस्थित हुई। सभा को संबोधित करते हुए कल्पना सोरेन ने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि झारखंडियों के हक और अधिकार को केंद्र की मोदी सरकार खत्म करने का काम कर रही है। यहाँ के आदिवासी, मूलवासी, दलित, अल्पसंख्यक सबके अधिकार को छीनने का काम केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने की है। कल्पना सोरेन ने कहा कि 2019 में झामुमो की सरकार बनी, तब हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री बने। कल्पना सोरेन ने कहा कि 2019 में जब झामुमो गठबंधन की सरकार बनी तो यह केंद्र सरकार को रास नहीं आई। केंद्र सरकार ने षड्यंत्र के तहत राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को जेल में डालने का काम किया है। उन्होंने जनता को संबोधित करते हुए कहा है कि आने वाले समय में झारखंड की जनता भाजपा की सरकार को उखाड़ फेंकने का काम करेगी। खूंटी में पुल से नीचे गिरी बस, 12 लोग घायल। अचानक सड़क पर दौड़ गया बच्चा, बचाने के दौरान रेलिंग तोड़ते हुए पलटी गाड़ी। खूंटी में यात्रियों से भरी बस पुल से नीचे गिर गई। इस हादसे में 12 लोग घायल हुए हैं। एक बच्चे को बचाने के दौरान यह हादसा हुआ। एक्सीडेंट अड़की थाना इलाके के सिंदरी गांव के पास हुआ है। बस खूंटी से जमशेदपुर जा रही थी। इसी दौरान सिंदरी गांव के पास एक बच्चा अचानक सड़क पर आ गया। दूसरे साइड से एक ट्रक आ रहा था। बच्चे को बचाने के चक्कर में बस के ड्राइवर ने गाड़ी से नियंत्रण खो दिया और बस पुल की रेलिंग को तोड़ते हुए नीचे जा गिरी। यात्री ने बताया कि बस अनियंत्रित होने के बाद सभी यात्री चिल्लाने लगे। हमें तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या हुआ है। हादसे के बाद कुछ देर के लिए मौके पर अफरा तफरी रही। घटना के बाद स्थानीय लोग तुरंत मौके पर पहुंचे और बस में मौजूद यात्रियों को बाहर निकाला। बस के दुर्घटनाग्रस्त होने की सूचना तुरंत पुलिस और एम्बुलेंस को दी गई। घायलों को स्थानीय लोगों की मदद से पुलिस ने अड़की स्थित अस्पताल भेजा। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
कोडरमा में आंगनबाड़ी केंद्र के दरवाजे में उतरा करंट, चपेट में आने से बच्चे की मौत। कोडरमा थाना अंतर्गत पूर्णा नगर स्थित आंगनबाड़ी केंद्र में करंट लगने से एक बच्चे की मौत हो गई। मृतक की पहचान गोलू कुमार, उम्र आठ वर्षीय, पिता दिनेश दास, ग्राम पूर्णा नगर के रूप में हुई है। जानकारी के अनुसार केंद्र में गेट के पास लाइन का तार गया हुआ है। तार कटा रहने के कारण गेट में करंट आ गया। इसी दौरान गेट से बच्चे को करंट लग जाने से उसकी मौत हो गई। सूचना पाकर उसे सदर अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टर द्वारा उसे मृत घोषित कर दिया। इसके बाद शव को आंगनबाड़ी केंद्र के पास रखकर ग्रामीण लापरवाही को लेकर हंगामा करने लगे। आरोप है कि सहायिका सेविका के लापरवाही की वजह से बच्चे की मौत हुई है। दिनेश दास को पांच पुत्री और एक पुत्र था। घटना की सूचना कोडरमा पुलिस को मिलने के बाद कोडरमा थाना प्रभारी सुजीत कुमार दलबल के साथ पहुंचकर शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया। मौके पर बीडीओ सुमन गुप्ता भी मामले की जांच करने वहां पहुंची। उन्होंने सेविका सहायिका को हटाने की बात कही है। आलमगीर आलम के पीएस संजीव लाल और नौकर जहांगीर को कोर्ट ने भेजा होटवार जेल, रिमांड समाप्त। 35 करोड़ से अधिक की कैश रिकवरी मामले में मंगलवार को मंत्री आलमगीर आलम के पीएस संजीव लाल और नौकर जहांगीर को कोर्ट ने होटवार जेल भेज दिया। दरअसल मंगलवार को दोनों की रिमांड अवधि समाप्त हो गई थी। रिमांड अवधि समाप्त होने पर जांच एजेंसी ED ने दोनों को पीएमएलए कोर्ट के जज के समक्ष पेश किया। बता दें कि कैश रिकवरी मामले में दोनों को ED ने पांच मई को हिरासत में लिया था। जांच एजेंसी ED ने रांची पीएमएलए के विशेष कोर्ट से रिमांड की अनुमति ली थी। इसके बाद एजेंसी की ओर से दोनों से चौदह दिनों तक पूछताछ की गई है। इस पूछताछ में कई अहम जानकारियां मिली है। बता दें कि संजीव लाल के नौकर जहांगीर के घर से ED ने पैंतीस दशमलव दो तीन करोड़ रुपए कैश जब्त किए थे। इसके साथ ही संजीव लाल के करीबी बिल्डर मुन्ना सिंह के यहां से तीन करोड़ रुपए जब्त किए गए थे। मामले में ED मंत्री आलमगीर आलम को भी गिरफ्तार कर चुकी है। जयराम महतो को सिविल कोर्ट से नहीं मिली राहत, तीन जून को होगी अगली सुनवाई। विधानसभा घेराव मामले में जेबीकेएसएस के अध्यक्ष जयराम महतो को सिविल कोर्ट से राहत नहीं मिली है। इस मामले में मंगलवार को सुनवाई होनी थी, लेकिन कोर्ट ने मामले की सुनवाई टाल दी और अगली तारीख तीन जून तय की है। जयराम महतो के वकील रितेश महतो ने इस बात की जानकारी दी है। वकील रितेश महतो ने बताया कि विधानसभा घेराव मामले में मंगलवार को रांची सिविल कोर्ट में सुनवाई नहीं हो सकी। उनका कहना है कि साल 2022 में उनके खिलाफ विधानसभा घेराव करने का मामला दर्ज किया गया था। जयराम महतो के ऊपर लगाए गए आरोपों को लेकर उनके वकील रितेश महतो ने कहा है कि इस आरोप के खिलाफ उनके ऊपर गैर जमानती वारंट भी जारी किया गया था। इसी को लेकर उनकी तरफ से मंगलवार को कोर्ट में दलील पेश की गई, जिस पर कोर्ट ने आगामी तीन जून की अगली तारीख तय की है। दरअसल जयराम महतो गिरिडीह से सांसद प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ रहे हैं। इसके लिए उनके वकील की तरफ से आग्रह किया गया था कि दो हज़ार चौबीस Loksabha chunav में वह चुनाव लड़ रहे हैं, इसलिए उन्हें चुनाव लड़ने के दौरान कोर्ट की ओर से राहत दी जाए।
प्रियंका गांधी, हिमंत बिस्वा शर्मा, शिवराज सिंह चौहान और तेजस्वी सूर्या की आज 22 मई को झारखंड में चुनावी सभाएं। 28 मई को आएंगे प्रधानमंत्री मोदी। Loksabha chunav 2024 को लेकर चुनाव प्रचार तेज है। स्टार प्रचारकों की रैलियां लगातार आयोजित की जा रही है। इसी क्रम में कांग्रेस की स्टार प्रचारक प्रियंका गांधी, असम के मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा, मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान और भाजयुमो के राष्ट्रीय अध्यक्ष तेजस्वी सूर्या आज 22 मई को चुनावी सभा को लेकर झारखंड आ रहे हैं। वहीं इधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 28 मई को दुमका में बीजेपी प्रत्याशी के पक्ष में वोट जो है करने की अपील करेंगे। झारखंड में अंतिम दो चरण के चुनाव को लेकर पार्टियों ने अपनी ताकत झोंक दी है। कांग्रेस की स्टार प्रचारक प्रियंका गांधी आज बुधवार को दो चुनावी सभाओं को संबोधित करेंगी। राजधानी रांची के नामकुम हाईटेंशन मैदान में उनकी पहली सभा होगी। इसके बाद वह गोड्डा जाएंगी। प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर और प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने पार्टी पदाधिकारियों के साथ बैठक की है। पार्टी के विधायकों और पदाधिकारियों को चुनावी सभा के लिए जुटने का निर्देश दिया गया है। इधर असम के मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा आज 22 मई को धनबाद और दुमका लोकसभा में तीन जनसभाओं को संबोधित करेंगे। वहीं मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान आज दोपहर 12 बजे से धनबाद के झरिया के जो है डिगवाडीह स्थित मानस मंदिर मैदान में आयोजित जनसभा को संबोधित करेंगे। इसके बाद दोपहर दो बजे से गोड्डा जिले के मोहनपुर चौक से बसवा चौक तक आयोजित रोड शो में हिस्सा लेंगे। वे रांची के मोरहाबादी स्थित संगम गार्डन में शाम पाँच बजे से आयोजित युवा सम्मेलन में हिस्सा लेंगे। इधर भाजयुमो के राष्ट्रीय अध्यक्ष तेजस्वी सूर्या आज रांची में मोटरसाइकिल जुलूस में शामिल होंगे। मोटरसाइकिल जुलूस दिन के 11 बजे से बिरसा चौक से शुरू होगा। वही दिन के एक बजे वे जमशेदपुर में आयोजित जनसभा को संबोधित करेंगे। इससे लेकर पार्टी की ओर से तैयारी पूरी कर ली गई है। कांग्रेस को देश की नहीं पाकिस्तान की है चिंता। झारखंड में जमकर गरजे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। बोकारो इस्पात नगर के सेक्टर दो से दुर्गा पूजा मैदान में मंगलवार को केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की सभा हुई। धनबाद लोकसभा क्षेत्र के प्रत्याशी ढुल्लू महतो के पक्ष में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के निशाने पर कांग्रेस पार्टी व उनके नेता राहुल गांधी रहे। राजनाथ सिंह ने कहा है कि यह चुनाव केवल ढुल्लू महतो व भाजपा के लिए महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि देश के लिए महत्वपूर्ण चुनाव है। केंद्र में भाजपा की सरकार बनी तो भारत विश्व की तीसरी आर्थिक महाशक्ति बनेगा। रक्षा मंत्री ने कांग्रेस व राहुल गांधी पर तंज कसते हुए कहा है कि पाकिस्तान के मंत्री चौधरी फवाद भारत को महाशक्ति मानता है, वही मंत्री कांग्रेस के नेता राहुल गांधी की प्रशंसा करता है। इसलिए यह सोचने का समय है कि कांग्रेस को देश की जनता की नहीं बल्कि पाकिस्तान की प्रशंसा की जरूरत है। कांग्रेस के नेता पाकिस्तान की शक्ति की प्रशंसा करते हैं। हम भारत को सर्वशक्तिमान बनाना चाहते हैं, एक ऐसा भारत जो दुनिया की आंखों में आंख डालकर बात करता हो। कांग्रेस के सभी प्रधानमंत्रियों ने गरीब दूर करने की बात कही थी, लेकिन गरीब गरीबी को दूर करने का काम नहीं किया। इधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नौ वर्षों में 25 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकालने का काम किया है। कांग्रेस पार्टी भ्रष्टाचार का जो है दूसरा नाम है, उनके लिए देश नहीं परिवार महत्वपूर्ण है।
झारखंड बोर्ड आठवीं क्लास का रिजल्ट इसी सप्ताह हो सकता है घोषित। पांच लाख स्टूडेंट्स का इंतजार होगा खत्म। झारखंड बोर्ड से इस वर्ष पांच लाख से अधिक स्टूडेंट्स ने आठवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षाओं में भाग लिया था। इन सभी स्टूडेंट्स को अब अपने परिणाम जारी होने का बेसब्री से इंतजार है। झारखंड अधिविद्या परिषद जैक की ओर से नौवीं एवं ग्यारहवीं क्लास का रिजल्ट पहले ही जारी किया जा चुका है, जिसके बाद अब अनुमान है कि आठवीं क्लास का रिजल्ट इसी सप्ताह में जारी किए जा सकते हैं। नतीजे बोर्ड अध्यक्ष के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस में जारी किए जाएंगे। इसके बाद direct link official website JAC result dot N I C dot in, इसके अलावा JAC dot Jharkhand dot G O V dot I N पर एक्टिव हो जाएगा। इसके बाद आप लॉगिन कर डिटेल डालकर नतीजे देख सकते हैं। सास और पत्नी ने युवक को पहले पिलाई शराब, फिर जिंदा जला डाला। गोड्डा जिला के ठाकुरगंगटी थाना क्षेत्र के भगैया के रहने वाले युवक को जिंदा जला दिया गया। युवक पंचानवे प्रतिशत तक जल चुका है। फिलहाल अस्पताल में गंभीर हालत में उसका इलाज किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि युवक को उसी के ससुराल वालों ने जलाकर मारने की कोशिश की है। युवक के परिजनों को घटना की जानकारी हुई तो उसे सदर अस्पताल गोड्डा में भर्ती कराया, जहां प्राथमिक उपचार कर उसे बेहतर इलाज के लिए धनबाद रेफर कर दिया गया। जानकारी के मुताबिक पीड़ित सागर कुमार बीते दिन अपने ससुराल बिहार के पंजवारा गया था, जहां सोमवार सुबह उसकी पत्नी और सास ने उसे खूब शराब पिलाई। उसके बाद उसे जला दिया गया और जब इस घटना की जानकारी उसके घर वालों को हुई तो उसे घायल अवस्था में ही उठाकर सदर अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टर ने घायल की जो प्राथमिक उपचार किया और उसकी गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए धनबाद रेफर कर दिया। घायल की मां ने आरोप लगाया है कि उनके बेटे को उसकी सास शीला देवी और उसकी पत्नी सुनीता देवी ने जलाया है। पहले उसे शराब पिलाई गई, उसके बाद उसको जलाया गया। युवक की हालत बेहद खराब है, उसे सदर अस्पताल से भी रेफर कर दिया गया है। घटना की जानकारी पुलिस को दे दी गई है और पुलिस मामला दर्ज कर जांच कर रही है। hemant soren की जमानत पर आज फिर सुनवाई। सुप्रीम कोर्ट में सिब्बल की दलील, घोटाले वाली जमीन हेमंत के कब्जे में नहीं, ED ने बेल का किया विरोध। चुनाव प्रचार में शामिल होने को लेकर झारखंड के पूर्व CM hemant soren ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। इस याचिका पर मंगलवार को सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट में hemant soren की ओर से वरिष्ठ वकील कपिल सिब्बल ने पक्ष रखा। मंगलवार की सुनवाई के बाद सुप्रीम कोर्ट ने इसे आज के लिए फिर से लिस्ट किया है। बेल पर आज बुधवार को फिर से सुनवाई होगी। चतरा में ऑनर किलिंग, भाइयों ने कुल्हाड़ी से काटकर बहन को मार डाला। शव के पास पूरी रात जंगल में बैठा रहा प्रेमी। चतरा में ऑनर किलिंग का मामला सामने आया है। प्रेम प्रसंग से नाराज दो भाइयों ने मिलकर नाबालिग बहन की हत्या कर दी। घटना के बाद प्रेमी रात भर जंगल में ही अपनी प्रेमिका के शव के पास बैठा रहा। मामला चतरा सदर थाना क्षेत्र के शहदा गांव का है। बताया जाता है कि हत्या से पूर्व प्रेमी और प्रेमिका को लड़की के भाई रंजीत और संटू ने एक साथ पकड़ लिया। फिर दोनों को रात के करीब दस बजे मारते पीटते हुए जंगल ले गए। जंगल में दोनों भाइयों ने कुल्हाड़ी से काटकर बहन की हत्या कर दी और शव को वहीं छोड़कर फरार हो गए। इधर हत्या से पूर्व नाबालिग का प्रेमी राजेंद्र बिरहोर दोनों भाइयों को धक्का देकर वहां से फरार हो गया, जिससे उसकी जान बच गई।
लड़की के भाइयों ने कुल्हाड़ी से प्रेमी पर भी वार किया था, लेकिन वह किसी तरह वहां से बचकर भाग निकला। उसके हाथ में गंभीर चोट आई है। भाइयों ने जब बहन की हत्या कर दी तो कुछ देर बाद प्रेमी वापस जंगल पहुंचा। प्रेमिका की तलाश करने के दौरान उसे उसका शव मिला। वह पूरी रात अपनी प्रेमिका के शव के पास ही बैठा रहा। इधर सूचना मिलते ही सदर थाना प्रभारी मौके पर पहुंचे और शव को कब्जे में लेते हुए पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया। पुलिस इस पूरे मामले की छानबीन में जुट गई है। इधर दोनों आरोपी भाई घर छोड़कर फरार हैं। पुलिस युवती के प्रेमी को अपने साथ थाने ले आई है। नक्सलियों ने की ग्रामीणों की पिटाई, पांच लोग हुए घायल, पुलिस मुखबिर होने का लगाया आरोप। पलामू में टीएसपीसी नक्सलियों ने ग्रामीणों की बेरहमी से पिटाई की है। पिटाई में पांच लोग जख्मी हुए हैं। घटना नौडीहा बाजार थाना क्षेत्र के सलैया खुर्द गांव का है। सोमवार की रात पंद्रह की संख्या में टीएसपीसी नक्सली गांव में पहुंचे और लल्लू सिंह के घर का दरवाजा खुलवाया। दरवाजा खोलते ही हथियारबंद नक्सली के दस्ते ने उनकी पिटाई शुरू कर दी। लल्लू सिंह का शोर सुनकर परिवार के अन्य सदस्य पहुंचे तो नक्सलियों ने उन्हें भी जमकर पीटा और फिर फरार हो गए। जाने के पहले नक्सलियों ने उन्हें पुलिस के पास नहीं जाने की हिदायत दी थी। नक्सलियों ने धमकी दिया था कि पुलिस को इसकी जानकारी देने पर इससे भी बुरा अंजाम भुगतना होगा। लल्लू सिंह ने बताया कि पुलिस का मुखबिर कहकर टीएसपीसी नक्सली पिटाई कर रहे थे। नक्सलियों की पिटाई से जख्मी लल्लू सिंह, श्रीराम सिंह, रंजन कुमार सिंह, भीष्म सिंह और प्रेम शंकर सिंह का इलाज छतरपुर अनुमंडलीय अस्पताल में हुआ। नक्सलियों द्वारा लाठी डंडे से पिटाई के निशान ग्रामीणों के शरीर पर जगह जगह देखा जा सकता है। लंबे समय बाद इस तरह ग्रामीणों को नक्सलियों द्वारा पीटे जाने से इलाके में सनसनी फैल गई है। इधर छतरपुर और नौडीहा बाजार की पुलिस सर्च अभियान चलाकर नक्सलियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रही है। साहिबगंज में रील बनाने के चक्कर में युवक की गई जान, सौ फीट की ऊंचाई से खदान के पानी में लगाई थी छलांग। करम पहाड़ पर बंद खदान के पानी में डूबे युवक का शव बरामद कर लिया गया है। पुलिस ने मंगलवार को शव का पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सुपुर्द कर दिया है। वहीं शव बरामद होने के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। जानकारी के अनुसार जिरवाबाड़ी थाना क्षेत्र के मझर टोला निवासी युवक तौसीफ अंसारी सोमवार की शाम अपने चार पांच दोस्तों के साथ करम पहाड़ स्थित बंद खदान के पानी में स्नान करने के लिए गया था। इस दौरान तौसीफ अंसारी ने अपने एक दोस्त को अपना मोबाइल रील बनाने के लिए दे दिया और उसे ऊंचाई से कूदने का वीडियो बनाने के लिए कहा। इसके बाद तौसीफ ने लगभग 100 फीट की ऊंचाई से खदान के पानी में छलांग लगा दी। इतनी ऊंचाई से कूदने के कारण तौसीफ अंसारी को पानी के अंदर चोट लगी और देखते ही देखते वह 10 सेकेंड के अंदर पानी में डूब गया। यह देख स्नान कर रहे बाकी के दोस्तों ने उसकी तलाश करने की जो है काफ़ी कोशिश की, लेकिन उसका कुछ पता नहीं चल सका था। वह पानी की अत्यधिक गहराई के कारण किसी की ज़्यादा गहराई में उतरने की हिम्मत नहीं हुई। इसके बाद मामले की जानकारी पुलिस को दी गई। राहुल गांधी को रांची की अदालत से समन जारी, 11 जून को हाजिर होने का आदेश। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है। अब खबर है कि रांची की एमपी एमएलए कोर्ट ने राहुल गांधी को झटका दिया है। राहुल गांधी को अमित शाह बयान मामले में कोर्ट ने राहत देने से इनकार कर दिया है। दरअसल राहुल गांधी के ऊपर आरोप है कि उन्होंने बीजेपी के तत्कालीन अध्यक्ष के ऊपर आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। इस टिप्पणी को लेकर उनके ऊपर शिकायत दर्ज की गई थी। 2018 में कोर्ट ने उन्हें पहली बार समन जारी किया था।
यह दूसरी बार है जब कोर्ट ने उन्हें समन जारी कर 11 जून को हाजिर होने को कहा है। इस मामले में बीजेपी कार्यकर्ता नवीन झा ने निचली अदालत में केस दर्ज की थी। कोर्ट ने इस मामले में अगली सुनवाई 11 जून को रखी है और अगली सुनवाई को पेश होने का आदेश दिया है। गिरिडीह में आपत्तिजनक स्थिति में पकड़ाए युवक युवती की ग्रामीणों ने कराई शादी। गिरिडीह के गांवा प्रखंड के डटकोल गांव में एक युवक और युवती को आपत्तिजनक स्थिति में पाकर खूब हंगामा हुआ। ग्रामीणों ने दोनों के परिजनों को बुलाया और बगल के मंदिर में युवक व युवती को ले जाकर शादी करा दी। दोनों एक ही गांव के रहने वाले हैं। बाद में युवक के पिता ने हंगामा करते हुए युवती को घर ले जाने से इनकार कर दिया। इस पर दोनों पक्ष के बीच नोकझोंक होने लगी। मामले की जानकारी मिलने के बाद मुखिया प्रतिनिधि निरंजन सिंह ने गांवा थाना पुलिस को इसकी सूचना दी। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर दोनों पक्षों से बात की और युवक व युवती के परिजनों को थाना बुलाया। पुलिस युवक को अपने साथ ले गई, जबकि युवती अपने परिजनों के साथ थाना पहुंची। थाना प्रभारी महेंद्र चंद्र ने बताया है कि युवक और युवती के परिजनों को थाना बुलाया गया है, दोनों से पूछताछ की जा रही है। झारखंड मंत्रालय में पत्रकारों व आम लोगों की एंट्री बंद, ED की छापेमारी के बाद उठाया गया यह कदम। टेंडर कमीशन घोटाले में ED की झारखंड मंत्रालय में छापेमारी के बाद से ही पत्रकारों व आमजनों के प्रवेश पर रोक लगा दिया गया है। आश्चर्य की बात है कि पत्रकारों व आमजनों पर रोक किस माध्यम से लगा है, इसकी जानकारी झारखंड मंत्रालय के सुरक्षा प्रभारी, गेट प्रभारी को भी नहीं है। रांची जोन के आईजी अखिलेश कुमार झा व रांची रेंज के डीआईजी अनूप बिरथरे ने भी रोक संबंधित किसी एसओपी व आदेश से खुद को अनभिज्ञ बताया। यहां तक कि गृह सचिव कार्यालय के संज्ञान में भी ऐसा कोई आदेश नहीं है। ED की छापेमारी के बाद झारखंड मंत्रालय में तैनात सुरक्षा कर्मियों को हटाकर नए पदाधिकारी प्रतिनियुक्त हुए हैं। उनसे पूछने पर कि पत्रकारों व आम लोगों को रोकने संबंधित आदेश किसका है, वे नहीं बता पाए। सिर्फ इतना ही कहा कि ऊपर से आदेश है, ऊपर से आदेश किसने दिया इसकी जानकारी किसी को नहीं है। दरअसल झारखंड मंत्रालय में 8 मई को ED ने छापेमारी की थी। यह छापेमारी ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के निजी सचिव संजीव लाल के कार्यालय में हुई थी। वहां से ED ने रिश्वत के एक लाख पचहत्तर हजार रुपए के नोट बरामद किए थे। वहीं ED ने मौके से अट्ठाईस हजार रुपए के पुराने प्रतिबंधित नोट भी बरामद किया था। ये 500 के पुराने नोट थे। गोड्डा में युवक की आंख फोड़कर बेरहमी से हत्या, नदी किनारे फेंका शव। गोड्डा के पोड़ैयाहाट प्रखंड के देवदान थाना क्षेत्र अंतर्गत नुनबट्टा कदवा टोला से एक बड़ी घटना सामने आई है। जानकारी के मुताबिक यहां एक 40 वर्षीय युवक की बेरहमी से आंख फोड़कर हत्या कर दी गई है। आंख फोड़ने के बाद लड़के के शव को नदी किनारे फेंक दिया गया। इस घटना से पूरे इलाके में सनसनी फैल गई है। जानकारी के मुताबिक पोड़ैयाहाट प्रखंड के देवदान थाना क्षेत्र में 40 वर्षीय युवक की हत्या आंख फोड़कर कर दी। मृतक की पहचान बोलो यादव के रूप में हुई है। मृतक कदवा टोला का रहने वाला है। ग्रामीणों ने मंगलवार को युवक का शव नदी में देखा, तब परिजनों और पुलिस को खबर की। मामले की सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुंची और शव को बरामद किया। इधर मृतक के परिजनों ने हत्या की आशंका जताई है।
झारखंड की वर्तमान सरकार ने लोगों को छलने का काम किया है। सुदेश महतो गिरिडीह संसदीय क्षेत्र से एनडीए गठबंधन प्रत्याशी चंद्र प्रकाश चौधरी के पक्ष में मंगलवार की शाम आजसू सुप्रीमो सुदेश कुमार महतो, गोमिया विधायक डॉक्टर लंबोदर महतो एवं रामगढ़ विधायक सुनीता चौधरी ने गोमिया क्षेत्र के साडम, होसिर, जीरो पॉइंट, रथटाण, तुलबुल, बिरसा, गोमिया बस्ती, IEL colony, government colony Swang में रोड शो किया। इस दौरान आजसू सुप्रीमो सुदेश कुमार महतो ने कहा कि झारखंड की वर्तमान सरकार द्वारा राज्य के युवाओं, किसानों, मजदूरों को सिर्फ छलने का कार्य किया जा रहा है और राज्य के अधिकतर युवा या युवतियां काम की तलाश में पलायन करने को मजबूर हैं। कहा कि राज्य की सत्ता में आई हेमंत सोरेन सरकार ने पाँच लाख युवाओं को नौकरी देने का वादा किया था, लेकिन यह घोषणा सिर्फ कोरा साबित हुआ है। कहा कि केंद्र की मोदी सरकार द्वारा गरीबों, किसानों व आम लोगों के हित में कई योजनाएं संचालित किया जा रहा है और उसका लाभ भी उन्हें मिल रहा है। कहा कि झारखंड के सभी चौदह लोकसभा सीट पर एनडीए गठबंधन प्रत्याशी की जीत सुनिश्चित है। वहीं गिरिडीह में चंद्र प्रकाश चौधरी पिछले चुनाव की अपेक्षा इस बार लंबे जो है अंतराल के मतों से विजयी होंगे। रांची लोकसभा यशस्विनी के समर्थन में शिल्पी नेहा तिर्की का कैंपेन, कहा यह संविधान और आरक्षण बचाने की लड़ाई। विधायक शिल्पी नेहा तिर्की ने इंडिया गठबंधन और कांग्रेस प्रत्याशी यशस्विनी सहाय के समर्थन में कैंपेन करते हुए मंगलवार को कहा है कि इस बार का लोकसभा का चुनाव देश का संविधान और आदिवासी आरक्षण बचाने की लड़ाई है। कहा है अगर इस बार हम चुके तो फिर कभी अपने आप को माफ नहीं कर पाएंगे। विधायक मंगलवार को रातू प्रखंड क्षेत्र अंतर्गत कमड़े पंचायत के ग्राम दहीशोत एवं जो है बनहोरा के ग्रामीणों के साथ बैठक कर रही थी। तिर्की ने कहा कि आगामी Loksabha chunav आर और पार की लड़ाई है। विधायक ने कहा कि बढ़ती हुई महंगाई और बेरोजगारी की विकराल स्थिति है। आज लोगों के सामने एकमात्र विकल्प यही है कि कांग्रेस को वोट देकर सरकार को बदले। कहा कि बीजेपी अपने चार सौ पार के नारे को भूल चुकी है। कहा इनको खुद ही अपने कहे पर अब भरोसा नहीं हो रहा है। झारखंड आने वाले बीजेपी के बड़े नेताओं के बयान से इस बात का पता चलता है कि उनमें जीतने का आत्मविश्वास नहीं रहा। जनता इनके असली चेहरे को पहचान चुकी है। हेमंत सोरेन जमीन हड़पने में गए जेल, बीजेपी नेता बाबूलाल मरांडी का पूर्व सीएम पर हमला। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि नरेंद्र मोदी तीसरी बार भारी बहुमत से देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। उन्होंने गरीबों के लिए जितना काम किया उतना काम किसी प्रधानमंत्री ने नहीं किया है। बाबूलाल मरांडी गोविंदपुर जो है टीटी चापड़ी गांव में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि हेमंत सोरेन लूट की सरकार चला रहे थे। उन्होंने सरकारी व सेना की जमीन हड़पी थी, जिसके कारण आज वह होटवार जेल में हैं। उनके मंत्रियों एवं अधिकारियों के खजाने से नोटों का पहाड़ निकल रहा है। उन्होंने यह भी कहा कि संविधान की ही then है कि आज देश की आदिवासी महिला राष्ट्रपति है। संविधान के बदौलत ही वह झारखंड के पहले मुख्यमंत्री बने और संविधान के कारण आज ढुलू महतो संसद का चुनाव लड़ रहे हैं। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का संविधान नहीं होता तो चाय बेचने वाला आज देश का प्रधानमंत्री नहीं होता। वहीं ढुलू महतो ने सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि बड़ों के आशीर्वाद एवं छोटे के सहयोग से वह भारी मतों से चुनाव जीतेंगे।
इरफान अंसारी ने hemant soren को बताया था असली राम, भाजपा ने अरगोड़ा थाने में दर्ज कराया केस। भाजपा का एक प्रतिनिधिमंडल सुधीर श्रीवास्तव के नेतृत्व में मंगलवार को रांची के अरगोड़ा थाना पहुंचा। कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी के खिलाफ केस दर्ज कराया। सुधीर श्रीवास्तव ने बताया कि इरफान अंसारी ने अपने एक्स पर पोस्ट किया था कि नकली राम भक्तों ने मेरे असली राम को जेल में बंद कर दिया है। मेरी भाभी सीता मां दुर्गा की अवतार झारखंड में भाजपा को जलाकर भस्म कर देगी। साथ में उनका हनुमान कदम से कदम मिलाकर रावण की लंका को जलाकर राख कर देगा। लोगों से अपील करते हुए लिखा कि सीता मां के एक एक आंसू का बदला ले और राम जी को सही सलामत वापस लाएं। इरफान के इस प्रकार के बयान से आहत होकर भाजपा कार्यकर्ता महावीर सिंह ने इरफान अंसारी के खिलाफ केस दर्ज कराया है। उन्होंने अपने आवेदन में लिखा है कि इस बयान से वे आहत हैं और भारत देश के सनातन धर्म को मानने वालों को घोर आघात पहुंचा है। प्रतिनिधिमंडल में सुधीर श्रीवास्तव, अधिवक्ता रविंद्र साहू, सुबोध कांत भी शामिल थे। बीजेपी में धर्म को धंधा बनाने के सारे प्रबंध हैं, कांग्रेस प्रवक्ता साधना भारती। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता साधना भारती ने कांग्रेस भवन में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में कहा कि बीजेपी में धर्म को धंधा बनाने के सारे प्रबंध हो जाते हैं। भारती ने आगे कहा है कि सत्ता का सुख भोगने के लिए बीजेपी में नेवलों के भी सांपों से संबंध हो जाते हैं। बीजेपी रामवादी नहीं रावणवादी है, कृष्णवादी नहीं कंसवादी है। बीजेपी के गठबंधन में शामिल संजय निषाद ने कहा था कि भगवान राम दशरथ के पुत्र नहीं हैं, फिर भी बीजेपी ने संजय निषाद को योगी कैबिनेट का सदस्य बनाया। आज तक संजय निषाद को मंत्री पद से नहीं हटाया। भारती ने आरोप लगाया है कि बीजेपी के नेता नरेश अग्रवाल ने राज्यसभा में भगवान राम की तुलना राम से की, माता सीता के बारे में अनर्गल बातें कही, इसे सभी लोग जानते हैं। फिर भी बीजेपी नरेश अग्रवाल को राज्यसभा पहुंचाया, उनके पुत्र को योगी कैबिनेट में शामिल कराया। कहा बीजेपी ना रामवादी है, ना कृष्णवादी है, ना धर्मवादी है। सयाल एसएमपीएल आउटसोर्सिंग में अज्ञात अपराधियों ने जेसीबी मशीन को किया आग के हवाले, दो राउंड हवाई फायरिंग भी की। रामगढ़ जिले के सयालडी परियोजना एसएमपीएल आउटसोर्सिंग में 10 के आसपास की संख्या में अज्ञात अपराधियों ने जमकर तांडव मचाया। इस बीच आउटसोर्सिंग में लगे एक जेसीबी मशीन को आग के हवाले कर दिया। इस बीच कंपनी के हाईवा चालक ने बताया है कि दो राउंड हवाई फायरिंग भी की गई है, जिसका आवाज हम लोगों ने सुना है, लेकिन गोली चलने के मामले पर फिलहाल पतरातू एसडीपीओ द्वारा कोई पुष्टि नहीं की गई है। जांच पड़ताल जारी है। पूरे मामले को लेकर सीएसएल प्रबंधन और सुरक्षा कर्मियों द्वारा घटनास्थल का जांच पड़ताल कर स्थानीय पुलिस को सूचना दी गई है। वह घटना को लेकर सूत्रों में चर्चा है कि उग्रवादी संगठन द्वारा इस घटना को अंजाम दिया गया है।
तो ये थी आज की झारखंड की टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह से झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो अभी के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट खबरों के साथ। धन्यवाद।